है आपका मेरे यूट्यूब चैनल GS Planet पर। आज हम लोग 10 अगस्त 2021 की महत्वपूर्ण खबरों, उन पर आधारित प्रश्नों का विश्लेषण करेंगे, एनालिसिस करेंगे और इसी कड़ी में देखते हैं पहला प्रश्न आज का। पहला प्रश्न तो निश्चित तौर पर एग्जाम में आने वाला है और आप लोगों को पता भी है, ऐसा कोई मुश्किल प्रश्न नहीं है, दो तीन दिन से टीवी पे यही चल रहा है, ठीक है। जो इतिहास रचा गया है उसी पर एक प्रश्न है कि नीरज चोपड़ा ने टोक्यो ओलंपिक 2020 में जेवलिन थ्रो में गोल्ड मेडल जीता है। भारत के लिए गोल्ड मेडल जीतने वाले वह कौन से एथलीट है, समझ में आया? तो प्रश्न डेप्थ में आ सकता है। सीधे सीधे पहला प्रश्न यही बन सकता है कि नीरज चोपड़ा ने गोल्ड मेडल किस खेल में जीता है, तो किस में जीता है? जेवलिन थ्रो में जीता है। किस में जीता है? जेवलिन थ्रो में जीता है। या एग्जाम में ऐसे पूछ लेगा, नाम पूछ लेगा कि जेवलिन थ्रो में किसने जो है गोल्ड मेडल जीता है, तो नीरज चोपड़ा। तो नाम भी और खेल भी ये याद होना चाहिए। दूसरी बात, जो एक और चीज़ जो है, जो मैंने ये क्वेश्चन पूछा है कि, कि ऐसे कौन से एथलीट हैं वो जो, जो है एथलेटिक्स में जिन्होंने मेडल जीता है, समझ में आया? क्लियर है। तो Neeraj Chopra has won gold medal in javelin throw in Tokyo Olympic. He is which number of athlete of India to win Olympic medal in athletics. Athletics में क्या होता है, जहाँ पर रनिंग से रिलेटेड कोई भी जो है खेल होता है, जहाँ पर आपको रन करना होता है, थोड़े समय के लिए भी रन करना होता है, वो एथलेटिक्स गेम आ जाता है, जिसमें रेस होता है, इसमें जो है स्टेपल चेज होता है, इसमें वो जंप होता है, इसमें हाई जंप होता है, इस तरह की चीज़ें एथलेटिक्स होता है, ठीक है, समझ में आया। तो ये भारत के पहले ऐसे खिलाड़ी बन गए हैं जिन्होंने एथलेटिक्स में गोल्ड मेडल जीता है, ठीक है। बहुत करीब पहुंचे थे मिल्खा सिंह जी, चौथे नंबर पे रहे थे कॉमनवेल्थ सॉरी 1956 के ओलंपिक में, मेलबर्न ओलंपिक में, और पीटी उषा जी भी बहुत करीब पहुंचे थे लेकिन मेडल नहीं जीत पाई थी। तो ये पहले एथलीट हैं जिन्होंने मेडल जीता है, और मेडल कौन सा जीता है? गोल्ड जीता है, ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है। इस तो ये क्वेश्चन आप लोग ध्यान रखिएगा। एक और चीज़, कल के न्यूज़ में ओलंपिक, कल ओलंपिक समाप्त हुआ है, आपको पता ही है, ठीक है। तो ओलंपिक में बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, इसलिए मैंने क्या किया है, वो सब क्वेश्चन नहीं बनाए हैं। मैं ओलंपिक का, ओलंपिक 2020 और पूरी ओलंपिक का जो है, जो एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है, एक सेपरेट वीडियो दे दूंगा, समझ में आया। तो दो तीन चार दिन वेट कीजिए, मैं कंप्लीट वीडियो दे दूंगा, वहाँ उससे बाहर ओलंपिक में कहीं कुछ पूछा नहीं जाएगा, तो इसके लिए धैर्य बनाए रखिएगा। तब तक देखते हैं अगला क्वेश्चन आज का। किस ऐतिहासिक, ये थोड़ा इतिहास से रिलेटेड क्वेश्चन है, किस ऐतिहासिक घटना के कारण प्रत्येक 8 अगस्त को अगस्त क्रांति दिवस मनाया जाता है? Due to which historical event we celebrate August Kranti day on eighth August? असहयोग आंदोलन यानी नॉन कॉपरेशन मूवमेंट, सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट, चंपारण आंदोलन यानी चंपारण सत्याग्रह, भारत छोड़ो आंदोलन या क्विट इंडिया मूवमेंट। तो सही आंसर इसका क्या है? डी, भारत छोड़ो आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट। तो देख लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है, स्पिरिट ऑफ क्विट देख लेते हैं यहाँ पे थोड़ा सा। हाँ, spirit of quit India movement energise youth of India says PM Modi on its seventy ninth anniversary. समझ में आया? तो इकतालीस उन्यासीवीं वर्षी मनाई गई है, ठीक है, किसकी? क्विट इंडिया मूवमेंट की, ठीक है। वो 8 अगस्त तो 1942 को शुरू हुआ था। तो थोड़ा इस क्विट इंडिया मूवमेंट के बारे में जान लेते हैं, जिसे हिंदी में कहा जाता है भारत छोड़ो आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट। इसके क्या क्या फैक्ट आपको पूछे जा सकते हैं। सबसे पहली बात ये क्या पूछा जाएगा तो शुरुआत कब हुई थी, 8 अगस्त 1942, ठीक है, ठीक है। चूँकि ये अगस्त जो है 8 अगस्त से शुरू हुआ था, इसलिए इसे अगस्त क्रांति भी कहा गया है। इसे क्या कहा गया? दूसरा जो प्रश्न बनेगा कि इसे क्या कहा जाता है, अगस्त क्रांति भी कहा जाता है। तीसरी इंपॉर्टेंट बात, कहाँ से शुरू हुआ था, तो वो भी पूछा जाता है, एक ग्वालियर टैंक मैदान, ठीक है, क्या है, ग्वालियर टैंक मैदान, ये कहाँ है, मुंबई में है, ठीक है, ग्वालियर टैंक मैदान मुंबई, इस समय मुंबई, तो उस समय बम्बई था, ठीक है, क्लियर है। तो तीसरा फैक्ट ये क्या हो गया, बम्बई, ठीक है। आज ये जो मैदान है ग्वालियर टैंक का, इसे अगस्त क्रांति मैदान के नाम से ही जाना जाता है। आज समझ में आया, इसे अगस्त क्रांति मैदान ही कहा जाता है क्योंकि इस मैदान से शुरुआत हुई थी। तीन फैक्ट ये हो गए, और भी कुछ फैक्ट देख लेते हैं। तो एक फैक्ट क्या हो गया क्विट इंडिया मूवमेंट में, 1942 में शुरुआत हुई आठ अगस्त। दूसरा कहाँ से शुरू हुआ है, ये ग्वालियर टैंक मुंबई, जो आज अगस्त क्रांति मैदान के नाम से जाना जाता है। दूसरा है इसे अगस्त क्रांति भी कहा जाता है। तीसरा बात है कि ये एक तरह का लीडरलेस मूवमेंट था। लीडरलेस मूवमेंट मतलब नेतृत्व विहीन। एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए कि बहुत बार पूछा गया है कि भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था, तो किसी भी नेता ने नहीं किया था। एक पूरी तरह का जन आंदोलन था। जन आंदोलन मतलब इसका नेता जनता ही स्वयं थी। अब प्रश्न उठता है कि इतनी बड़ी आंदोलन हो कैसे गई। एक्चुअली कॉल अगर पूछा जाए कॉल किसने दिया था, कॉल मतलब किसका था, तो कॉल जाहिर सी बात है महात्मा गांधी का था। किसका था? महात्मा गांधी का, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी का था, ठीक। उन्होंने आह्वान किया था सभी लोगों को, क्योंकि ये अंतिम लड़ाई है, जाहिर सी बात है आज़ादी को लेकर प्रयास किए जा रहे थे, संविधान बनाने को लेकर प्रयास किए जा रहे थे, लेकिन ब्रिटिश सरकार बहुत ज़्यादा इसको लेकर सीरियस नहीं थी, ठीक है। जो भी बातें कर रही, गोल गोल घुमा फिरा के बातें कर रही थी, तो महात्मा गांधी का धैर्य टूट गया था। उन्होंने कहा बस बहुत हो गया। इन्होंने जो है ए, ए, क्या कहते हैं कि एक आह्वान किया देश के लिए कि ये समय कैसा है, डू और डाई का, समझ में आया, डू और डाई। तो एग्जाम में पूछ भी लिया था, डू और डाई यानी करो या मरो का नारा किसने दिया था, महात्मा गांधी, और किस आंदोलन में दिया था, इसी में दिया था, समझ में आ रहा है। क्विट इंडिया मूवमेंट के दौरान इन्होंने जनता को आह्वान किया कि इस समय अब या तो करने या तो मरने का समय आ गया है। तो जब इन्होंने ये आह्वान किया तो ये कहाँ थे, ठीक है, इनको जो है पुणे में जो है कैद कर लिया गया, समझ में आया। आगा खां पैलेस, ये भी एग्जाम में पूछा गया कि असहयोग आंदोलन मतलब भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान गांधी जी को कहाँ कैद किया गया था, ठीक है, इनको हाउस अरेस्ट किया गया था आगा खां पैलेस, ये पुणे में है, ठीक है, आगा खां पैलेस, तो वहाँ पर इनको अरेस्ट कर लिया गया था। चूँकि ये अरेस्ट हो गए थे तो जाहिर सी बात है नेता यही थे, यही अरेस्ट हो गए, तो पूरा पूरे देश में एक आंदोलन फैला, भारत छोड़ो आंदोलन। सभी थोड़ा सा हिंसक भी हो गया था, गांधी जी का यही एक ऐसा आंदोलन था जो हिंसक हो गया था, ठीक है। तो ये बहुत बड़ा जन आंदोलन हो गया था। तो कई प्रश्न बन गए। पहला प्रश्न बन गया कब होता है, तो 1942 8 अगस्त कि कहाँ से शुरू होता है, ग्वालियर टैंक मुंबई, ठीक है, अगस्त क्रांति के नाम से जाना जाता है।
कोई कौन इसका नेता था? तो कोई नहीं, ठीक है, कोई नहीं। इसमें नारा किसने, महात्मा गांधी ने दिया था डू और डाई का। एक और चीज़ है, जवाहरलाल नेहरू भी इसमें आए थे, उन्होंने आराम हराम है का नारा दिया था, ये भी एग्जाम में पूछ लेता है। एक और जो बहुत ही महत्वपूर्ण है कि ये भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था, ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। क्विट इंडिया का नारा किसने दिया था? तो ऑप्शन में आपको डेफिनेटली महात्मा गांधी मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है। इस नारे का शुरुआत किया था यूसुफ रज़ा मेहर अली खां, ठीक है, यूसुफ रज़ा, ठीक है, यूसुफ रज़ा मेहर, तो ये नाम है उनका, यूसुफ रज़ा मेहर या यूसुफ मेहर रज़ा है या रज़ा मेहर है, वो देख लीजिएगा। यूसुफ रज़ा मेहर ने भारत छोड़ो का नारा दिया था। एग्जाम में पूछा नारा किसने दिया था? यूसुफ रज़ा मेहर। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किसने की थी? तो महात्मा गांधी। इसका नेतृत्व किसने किया था? कोई नहीं किया था। और ये कब शुरू हुआ था? 1942 में। और ये अंतिम जन आंदोलन था। इस आंदोलन के बाद क्या होता है, ब्रिटिश सरकार को जो है अब वो भारत जो है कांग्रेस की बात माननी पड़ती है और देश को आज़ादी की राह पर जो है वो जो है जो इम्पोर्टेंट प्रोविज़न करने थे वो सब करना शुरुआत हो गई थी, मतलब पूरी तरह से प्रक्रिया शुरू हो गई थी। तो ये बात थी भारत छोड़ो आंदोलन की। प्रत्येक 8 अगस्त को उसी को कमेमोरेट करने के लिए क्या मनाया जाता है? अगस्त क्रांति दिवस मनाया जाता है, ठीक है, समझ में आ गया। होपफुली इतना काफ़ी होगा। अगला देख लेते हैं, ये हिंदी में भी मैंने दिया हुआ, आप लोग देख लीजिएगा। तीसरा क्वेश्चन 6 अगस्त को हम लोगों ने कवर किया था, फिर से देख लेते हैं। नागासाकी दिवस प्रतिवर्ष किस दिन मनाया जाता है? Nagasaki day is observed on which day every year? तो ये 9 अगस्त को मनाया जाता है। 6 अगस्त को क्या होता है? हिरोशिमा डे। क्या होता है? Hiroshima day, Hiroshima day. और ये 9 अगस्त को क्या होता है? नागासाकी होता है। ये दो शहर कहाँ पर है? जापान में। यहाँ पर एक बहुत ही बड़ी अमानवीय घटना घटी थी क्या, 6 अगस्त और 9 अगस्त को जो है परमाणु बम से हमला किया गया था, न्यूक्लियर बम से हमला हुआ था, ठीक है। किसने किया था जापान पर? यूएसए ने किया था। किसने किया था? यूएसए। क्यों किया था? क्योंकि उस समय सेकंड वर्ल्ड वार चल रहा था। क्या चल रहा था? Second world war. तो एग्जाम में पूछ लेगा सेकंड वर्ल्ड वार कब से कब तक चला है, तो सेकंड वर्ल्ड वार चला है उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक। इसमें दो धड़े थे, एक वाला धड़ा जो था उसमें USA, UK, France, USA, Russia, ये कुछ बड़े देश थे, ठीक है, ये इसमें थे, ठीक है। दूसरे धड़े में कौन थे? जर्मनी। कौन थे? जर्मनी, जापान और टर्की, ये तीन इसमें प्रमुख देश थे। ये वाला जो ग्रुप था इसे सेंट्रल नेशन कहा गया या धुरी राष्ट्र कहा गया, ठीक है, सेंट्रल नेशन, धुरी राष्ट्र, और इन लोगों को फ्रेंड नेशन कहा गया यानी मित्र राष्ट्र कहा गया। दोनों के बीच में युद्ध चला था। हालांकि ये चार बड़े लीडर थे, बहुत सारे और भी देश इनको ज्वाइन किए थे, इनको भी ज्वाइन किए थे, इनको भी ज्वाइन किए थे। अंत में 1945 में युद्ध भयावह परिणाम के साथ समाप्त होता है। यूएसए ने क्या किया था? सीधे जापान में बम मार दिया था। तो जैसे परमाणु बम मार दिया तो जापान ने अनकंडीशनल तरीके से सरेंडर कर दिया, मतलब वो स्थिति में नहीं रहा कि वो लड़ाई को कंटिन्यू कर सके और जर्मनी इस तरह से अकेला हो गया और जर्मनी को यू यूके और फ्रांस रशिया ने मिलकर हरा दिया। तो इस तरह से विश्व युद्ध की समाप्ति होती है। विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद बहुत बड़ा सुधार करने की कोशिश की जाती है ताकि किसी तरह भविष्य में इस तरह का कोई युद्ध ना हो। तो इसके लिए यूनाइटेड नेशन का गठन 24 अक्टूबर 1945 में होता है और यूनाइटेड नेशन का काम ही यही है, संयुक्त राष्ट्र का काम ही यही है कि अगर कहीं दो देशों या दो से अधिक देशों के बीच में किसी तरह का विवाद होता है तो शांतिपूर्ण तरीके से उसका निपटारा हो, एक पीसफुल प्रोसेस में ले जाकर उसको डिस्प्यूट को रिजॉल्व किया जाए। ये सारी चीज़ें घटनाएं एक के बाद एक होती है। तो 6 अगस्त को हिरोशिमा डे और 9 अगस्त को नागासाकी डे मनाया जाता है। ठीक है, समझ में आएगा, पूरी हिस्ट्री मैंने आपको समझा दी। ये आप रिपोर्ट पढ़ लीजिएगा, इंग्लिश वाले इंग्लिश में पढ़ लेंगे, अच्छा इंग्लिश में ही है, पढ़ लीजिएगा। और बाकी जो चीज़ें हमने 6 अगस्त को ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दी थी। फिर से एक बार जापान के बारे में देख लेते हैं। तो एशिया का एक बहुत प्रमुख राष्ट्र है। अगर आपसे पूछा दुनिया की ये क्या है, थर्ड लार्जेस्ट इकॉनमी है, दुनिया की थर्ड लार्जेस्ट इकॉनमी मतलब दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। इसका मतलब है दुनिया का सबसे अमीर देशों में ये तीसरे नंबर पर है। पहले पे है यूएसए, पहले पे है यूएसए, दूसरे पे है चाइना, ठीक है, और थर्ड में है जापान। जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो है, जहाँ पे अभी ओलंपिक कंप्लीट हुआ है। यहाँ के पीएम कौन है? योशिहिदे सुगा, ठीक है, फिर शुगर आ गया है, योशिहिदे सुगा, ठीक है। यहाँ की प्रमुख ज्वालामुखी है जो एग्जाम में पूछी जाती है, और उसका नाम है फ्यूजियामा। क्या नाम है? फ्यूजियामा। और ये किस तरह की ज्वालामुखी है? सुसुप्त है। क्या है? सुसुप्त, इंग्लिश में बोलते हैं डॉर्मेंट। सुसुप्त का मतलब होता है कि इसके लावा निकलने का जो क्रम होता है अनिश्चित रहता है, इनडेफिनिट होता है कि कब मैग्मा का इरप्शन होगा, ठीक है, कोई बता नहीं सकता, अपने मन से जब मन कहेगा तब फट जाएगा ये, ठीक है। दूसरी बात, जापान की करेंसी आपसे पूछ लिया जाएगा, जापान की करेंसी क्या है? येन है, ठीक है, येन वहाँ की करेंसी है, क्लियर है। तो ये जापान के बारे में था। जापान के बारे में और क्या पूछ सकता है? जापान और भारत का रिलेशनशिप बहुत अच्छा है। जापान भारत में क्या कर रहा है, क्या कर रहा है? भारत में बुलेट ट्रेन जो बनाई जा रही है, एग्जाम में पूछ लेगा कि बुलेट ट्रेन कहाँ से कहाँ तक बन रही है, तो ये मुंबई से अहमदाबाद को जोड़ा जा रहा है। किसको? मुंबई से अहमदाबाद को जोड़ा जा रहा है, ठीक है। ये लगभग 200 मतलब चार और सौ किलोमीटर की जो लेंथ है, जितने भी होगी, मुझे एग्जैक्ट लेंथ नहीं याद है, जो भी है 400-500 किलोमीटर की जो लेंथ है, इसको कनेक्ट करने का प्रयास किया जा रहा है बुलेट ट्रेन के द्वारा 2 घंटे में, ताकि अहमदाबाद पहुंचा जा सके। और जो बुलेट ट्रेन है वो कौन कर रहा है? वो जीका यानी जापान इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी कुछ करके है, जापान की एक कंपनी वो डेवलप कर रही है। एक तो ये पूछा जा सकता है जापान से और इंडिया के रिलेशनशिप से। दूसरा जापान और इंडिया के रिलेशनशिप से क्या पूछा जा सकता है कि वाराणसी का शहर आप लोगों ने जानते होंगे, जिसे काश, काशी भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? काशी। तो काशी स्मार्ट सिटी आपको पता है, स्मार्ट सिटी के नाम में इसको घोषित किया गया है। इस स्मार्ट सिटी को डेवलप कौन कर रहा है? जापान कर रहा है। कौन कर रहा है? जापान कर रहा है। एक, ठीक है, किसके तर्ज पर? जापान में एक प्रसिद्ध शहर है क्योटो, आप लोगों ने सुना होगा। काशी को क्योटो की तर्ज पर डेवलप किया जा रहा है और इसके मॉडल को कौन बना रहा है? जापान। जापान इसमें पैसा भी लगा रहा है, ठीक है, क्यों लगा रहा है?
एक तरह का इन्वेस्टमेंट है, बाद में कमाएगा, सही, ठीक है। और इसी से रिलेटेड देखो अभी क्या हुआ था, वाराणसी में प्राइम मिनिस्टर ने पिछले मंथ रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर का उद्घाटन किया था। ये जो रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर बनारस में बना है, ये किसने डेवलप किया था? जीका ने ही किया था, यानी जापानी कंपनी ने किया था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जापान और इंडिया के बीच में चल रहे हैं, ये सब भी नज़र बनाए रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चौथा क्वेश्चन आज का कि जायद तलवार नौसैनिक अभ्यास भारत किस देश के साथ संपन्न करता है? Zayed Talwar naval exercise is recently conducted by India with which country? ये सब भी नेवल एक्सरसाइज जो होते हैं पूछे जाते हैं। तो बच्चा ये हम लोग करते हैं यूनाइटेड अरब अमीरात से, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ठीक है। ये किस तरह का नेवी है, दोनों देशों की जो नेवी है वो एक साथ प्रैक्टिस करती है, एक साथ जो है एक्सरसाइज करती हैं। इससे क्या होता है कि मान लीजिए इंडिया को कोई अच्छी टेक्निक है तो वो यू यू यूएई को पता चल जाएगा, और यूएई के कोई बेहतर टेक्निक है तो वो इंडिया को पता चल जाएगा। दोनों देश एक दूसरे की मदद करेंगे, इमरजेंसी सिचुएशन में एक दूसरे की हेल्प करेंगे। इस तरह के उद्देश्य के साथ ये कंडक्ट कंडक्शन हुआ होता है। समझ में आ रहा है, क्लियर है? तो जायद तलवार दोनों का नाम याद रखिएगा, ये यूएई और भारत के बीच में होता है, ठीक है। समझ में आ गया। अभी ये रिसेंटली कंडक्ट हुआ है 2021, ठीक है। ये कहाँ हुआ? अबू धाबी में। अबू धाबी कहाँ है? उसकी राजधानी है यूएई की, अभी हम देखेंगे। और भारत का जो, आ, जो क्या कहते हैं जहाज़ है, पानी की जहाज़, उसका नाम क्या था? आईएनएस कोची। क्या नाम था? मान लो पूछ लिया जाए, आईएनएस कोची पर यह प्रैक्टिस हुआ था। बाकी उसका भी अपना कोई शिप होगा वो नहीं पूछा जाएगा। देखो ये है, यहाँ पे लिखा हुआ है। तो यूएई की जो शिप का नाम है ए एस फाइव सेवन, कहाँ गया, एक मिनट, हाँ एम के फोर फुट नहीं, ये तो हेलीकॉप्टर का नाम है, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिएगा, है वो मिलेगा आपको कोई ना कोई जो है इसमें जो है उसका नाम, वो भारत का क्या है, आईएनएस कोची है, ठीक है। आईएनएस कोची हिंदी में शायद है, देख लेते हैं हिंदी में, यस, ठीक है। तो संयुक्त अरब की ओर से प्रक्षेपात ये सब छोड़ा गया था, कोई इम्पोर्टेंट नहीं है, समझ में आया। ये इंडिया वाला इम्पोर्टेंट है, इंडिया वाला कौन सा है, आईएनएस कोची, ठीक है। आईएनएस कोची में प्रैक्टिस किया गया था, ये जहाज़ का नाम है, उस जहाज़ जिस जहाज़ से प्रैक्टिस हुआ था, ठीक। तो ये संयुक्त सेना अभ्यास होता ही रहता है। यूएई के बारे में देख लेते हैं। यूएई मिडिल ईस्ट का एक महत्वपूर्ण देश है। मिडिल ईस्ट मतलब गल्फ कंट्रीज यानी कि अरब देश जो है, ठीक है। ये आपको दिख रहा है, ये आपका यमन है, ये आपका ओमान है और ये आपका सऊदी अरब है। और यहाँ पर एग्जैक्टली क्या है, यूएई। थोड़ा सा और जूम कर देते हैं फटाक से, दिखा आपको, यस, ये ऑरेंज कलर का दिख रहा है, यही है यूएई, ठीक है। समझ में आ गया। हाँ, तो इसको जूम इन करते हैं, ठीक। यूएई के बारे में देख लेते हैं, इसकी राजधानी क्या है, अभी हमने आपको बताया अबू धाबी है। इसके जो राजा है कौन है, जायद बिन सुल्तान अल नहयान है। अल नहयान याद रहेगा तो काफ़ी है। इनको 2019 में भारतीय गणतंत्र दिवस मुख्य अतिथि के रूप में बुलाया गया था, ये आए भी थे। यहाँ की करेंसी क्या है, रियाल है। क्या है करेंसी, रियाल। और यहाँ पर एक महत्वपूर्ण चीज़ है क्या, स्टेट जल संधि एक है। जल संधि का मतलब क्या होता है, जल संधि दो काम करती है, जो स्थल होता है, लैंड होता है, उनको विभाजित करती है, और जो जल होता है उनको जोड़ने का काम करती है, ठीक है। जो जल होता है उसको जोड़ने का काम, इसलिए इसका नाम जल संधि स्टेट। तो क्या करती है, इधर देखिए क्या है, ये गल्फ ऑफ पर्शिया है। क्या है, गल्फ ऑफ पर्शिया, कभी कभी काम नहीं करता। गल्फ ऑफ पर्शिया मतलब फारस की खाड़ी, और ये क्या है, अरबियन सी है, दिख रहा है। इन दोनों को कनेक्ट करने करते हुए एक लाइन गई है, यही है क्या जो है होर्मुज, ये इसका नाम क्या है, होर्मुज। एग्जाम में पूछ लिया जाएगा होर्मुज की संधि किन दो सागरी जलराशि को जोड़ती हैं, तो अरेबियन सी और गल्फ ऑफ पर्शियन को जोड़ती है, और अलग किसको करती है, ईरान देश को और यूएई को, ईरा, ईरान और यूएई को अलग करती है। समझ में आया? तो अलग करती है लैंड सरफेस को, लैंड मास को, और कनेक्ट किसको करती है, वाटर बॉडीज़ को। क्लियर है? गल्फ ऑफ पर्शिया और अरेबियन सी को जोड़ती है और ईरान और यूएई को अलग करती है। ये होर्मुज पूछा जाता है। यूएई से और क्या प्रश्न बन सकता है भैया, यूएई में फिर से क्या होगा, आईपीएल का आयोजन होगा, ये भी पूछा जा सकता है बचे हुए मैच। और दूसरी बात, जो वर्ल्ड कप इंडिया में होना था, कौन सा वाला, T twenty, T twenty cricket world cup जो होना था 2021 वाला, ये कोरोना के चलते क्या किया जाए, ये भी आई यू ए में शिफ्ट कर दिया गया, तो ये भी प्रश्न बन सकता है, तो ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं आज का लास्ट क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन, कि किस मंत्रालय के द्वारा पीएम दक्ष नामक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है। Which ministry has recently launched PM Daksh mobile application. तो सीधी सीधी मिनिस्ट्री पूछ सकता है, दूसरी दू, ये भी पूछ सकता है इसका संबंध किससे है, तो दोनों चीज़ हम डिस्कस करेंगे। पहली बात तो ये किसके द्वारा डेवलप किया गया है, social justice and empowerment ministry, English में है, जो हिंदी में लिखा है, हिंदी में बोलते हैं सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा इसे लॉन्च किया गया है। आओ देख लेते हैं रिपोर्ट। तो सबसे पहली बात आपको पता होना चाहिए महाशय कौन है, तो ये महाशय हैं वीरेंद्र कुमार, ठीक है। इस समय इनको केंद्रीय मंत्री बनाया गया और कौन सा प्रभार देख रहे हैं, इनको चार्ज कौन सा मिला है, social justice and empowerment minister का चार्ज इनको मिला हुआ है, डॉक्टर वीरेंद्र कुमार। इन्होंने क्या किया, लॉन्च किया है पीएम दक्ष, ये एक मोबाइल एप्लीकेशन है, साथ ही साथ एक पोर्टल भी, पोर्टल मतलब वेबसाइट टाइप का है। वहाँ पर क्या होगा, कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दिया जाएगा। किस तरह का इन्फॉर्मेशन, इन्फॉर्मेशन जो टारगेट ग्रुप है, टारगेट ग्रुप जैसे कि आदिवासी हैं, एससी हैं, महिला हैं या किसी अन्य वंचित वर्ग से आते हैं, उनको अगर कौशल विकास का लाभ लेना है तो सारा इन्फॉर्मेशन इस पोर्टल में उसको मिल जाया करेगा। समझ में आया, क्लियर है। इसका फुल फॉर्म भी है, पूछा नहीं जाएगा, प्रधानमंत्री दक्षता और कुशलता संपन्न हितग्राही, ठीक है, इसी का फुल फॉर्म है पीएम दक्ष योजना। एग्जाम में यही पूछेगा पीएम दक्ष की शुरुआत किसने की, तो सामाजिक अधिकारिता मंत्रालय, सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्रालय द्वारा ये लॉन्च किया। उद्देश्य क्या है, स्किल डेवलपमेंट, किसका, जो वंचित वर्ग है, टारगेट ग्रुप है उनका। समझ में आ गया, क्लियर है। इनका नाम याद रखिएगा, वीरेंद्र कुमार जी हैं। बाकी पूरा डिटेल में हिंदी और इंग्लिश दोनों में आप देख लीजिएगा, ठीक। तो आज के लिए इतना ही। देखिए ओलंपिक के क्वेश्चन बहुत सारे हैं, आएंगे जरूर आएंगे, निश्चित तौर पर आएगा, उसका मैं एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा, ठीक है। साथ ही साथ आप लोग pdf डाउनलोड कर सकते हैं। आप लोगों को क्या pdf डाउनलोड करना नहीं आता, क्या कमाल है भाई। जो डिस्क्रिप्शन का मतलब होता है जहां आप वीडियो अपलोड होता है, ठीक है, आप लोग वीडियो देखते हैं, क्लिक करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर ऐसे तीर बना होता है, थोड़ा सा इसको क्लिक करते चलने लगता है। तो जहाँ पे लिखा रहता है कि वीडियो, वीडियो के बारे में, वही है डिस्क्रिप्शन। जब वहाँ क्लिक करोगे तो फटाक से एक नीचे जो है आपको कर्सर ले जाएगा, तो यहाँ नीला नीला कलर का कुछ होगा, उसी को क्लिक कर देंगे, link वही है link, उसी को क्लिक कर देंगे pdf डाउनलोड शुरू हो जाएगा। तो आज के लिए इतना ही मित्रों, थैंक यू. आगे के वीडियो के लिए बने रहें और शेयर वेयर करते रहें। धन्यवाद।